हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स देखिए, ये है Euphorbia mili और आज मैं इनकी cutting लगाऊँगी क्योंकि मेरे पास इनका सिर्फ एक ही पौधा है और मैं सोच रही हूँ कि इनकी cutting से एक दो और पौधे बना लूँ। तो बरसात हो रही है और देखिए बारिश की बूंदों से इनकी पत्तियाँ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही हैं। तो बरसात में भी इनकी cutting लगा सकते हैं और ये विंटर सीजन में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। इनमें रेड कलर के फूल खिलते हैं। तो फ्रेंड्स इनकी cutting हम दो तरीके से लगा सकते हैं। पहला तरीका ये है कि अगर हम इनकी cutting लगाते हैं ना तो इनकी cutting एक दो दिन पहले जो कट करके रख लेनी चाहिए। जब इनकी cutting हल्की सी ड्राई हो जाती है तब हम इन्हें जो है मिट्टी में लगा सकते हैं। इससे क्या है ना कि फंगस का डर नहीं रहता है। अगर हम इनकी तत्काल में cutting लेकर मिट्टी में लगाते हैं तब फंगस का डर हो जाता है, cutting हमारी ख़राब होने लगती है। लेकिन फ्रेंड्स मैं जो है इन्हें इन्हें इनकी cutting निकाल कर तुरंत मिट्टी में लगाऊँगी क्योंकि मैं देखना चाहती हूँ कि इनकी cutting जो है ऐसे भी लग सकती है क्या। तो इनकी एक छोटी सी cutting मैं ले लेती हूँ। बहुत ही आराम से इनकी cutting निकालेंगे क्योंकि इनमें कांटे बहुत हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इनकी cutting ले ली और इनमें पाँच छः पत्तियाँ हैं। ज़्यादा पत्तियाँ होती तो मैं इनकी पत्तियों को हटा देती, लेकिन इनमें ज़्यादा पत्तियाँ नहीं हैं। और ये देखिए बिल्कुल ताज़ा है। मैं चाहती तो इन्हें ड्राई होने के लिए एक दो दिन के लिए रख लेती, लेकिन मैं इन्हें तत्काल में मिट्टी में लगाना चाहती हूँ और देखना चाहती हूँ कि ये हमारी cutting लगती है कि नहीं। तो फ्रेंड्स <clears throat> अब हम जो है मिट्टी की थोड़ा बात कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये है मिट्टी प्लास्टिक पॉट में है और मिट्टी बारिश होने की वजह से गीली हो गई है और इनके नीचे भी थोड़ा सा कोकोपीट पड़ा हुआ है। और आपको बता दूँ कि ये सेकुलेंट है और इसलिए जो है इस पौधे में जो है ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। तो फ्रेंड्स <clears throat> अभी तो मिट्टी गीली है, लेकिन जो है मैं इनमें जो है पानी नहीं दूँगी जब तक कि इनकी मिट्टी पूरी तरह से ड्राई नहीं हो जाती है। तो फ्रेंड्स अब जो है हम इनमें एक छोटा सा होल बनाएँगे, फिर उसके बाद इन्हें होल में रख लेंगे। इस तरह से देखिए, इस तरह से रख दिए और बिल्कुल आराम से चारों तरफ से इन्हें जो है मिट्टी से दबा देंगे। इस तरह से दबा देंगे। तो फ्रेंड्स हम इन्हें जो है बारिश से बच बचाएँगे क्योंकि बराबर बारिश का पानी मिलेगा ना तो ये ख़राब हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अब हम इंतज़ार कर लेते हैं इनकी रूट बनने का। तो फ्रेंड्स एक महीने लगभग हो चुके हैं और इनकी पत्तियाँ थोड़ी सी ख़राब हो गई थी, इसलिए मैंने इन्हें पानी से साफ़ किया है। और अब मैं जो है इन्हें निकालूंगी, निकाल कर आप लोगों को दिखाऊंगी कि इनमें रूट्स बनी है कि नहीं बनी है। और फिर उसके बाद इन्हें जो है दूसरे <clears throat> pot में लगाऊंगी ताकि जो है अच्छी तरह से ग्रोथ कर सके। तो फ्रेंड्स अब हम इन्हें निकाल देते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इन्हें निकाल दिया है और इन, इनकी कटिंग लगभग एक महीने की लगी हुई है और देखिए कितनी अच्छी से इनमें रूट्स बनी हुई है तो कोई दिक्कत नहीं हुई। मैंने जो है इन्हें ड्राई नहीं किया था, उसी तरह से तत्काल में मिट्टी में लगाई थी और देखिए कितनी ज़्यादा रूट्स बनी हुई है। देखिए आप लोग देख लीजिए। तो फ्रेंड्स, <clears throat> थोड़ा सा सावधानी रखनी चाहिए कि अगर हम जो है तत्काल में इनकी कटिंग लगाते हैं ना तो बराबर पानी नहीं देना चाहिए, क्योंकि अगर बराबर पानी देंगे ना तो ये गल जाएगी, इसलिए पानी को सोच समझ के ही देना है। और देखिए कितनी ज़्यादा इसमें रूट्स बनी हुई है, कोई दिक्कत नहीं आपके सामने है। तो फ्रेंड्स, दो तरीके से हम इनकी कटिंग लगा सकते हैं, आप लोगों ने सुना ही है। तो फ्रेंड्स <clears throat> और आपको ये भी बता दूँ कि बहुत ही आराम से इन्हें निकालना पड़ता है, क्योंकि इनकी जो रूट्स हैं ना बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर होती हैं शुरुआत में। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, ढेरों रूट्स बनी हुई हैं। तो फ्रेंड्स, यूफोरबिया का एक और पौधा मेरा तैयार हो गया है। देखिए देखिए कोई दिक्कत नहीं हुई है। और मैं इन्हें जो है बारिश से बचाई और पानी भी जो है मिट्टी को चेक करके ही दी, ताकि जो है ज़्यादा पानी अगर इनमें लग जाता ना तो हमारी cutting ख़राब हो जाती। देखिए तो फ्रेंड्स, अब जो है हम इन्हें दूसरे पॉट में लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, हम इन्हें बहुत ही सावधानी से रखेंगे जिससे इनकी रूट्स ख़राब ना हो। तो चलिए अब हम इनकी मिट्टी की बात कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है कोकोपीट और मैं इनमें थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट मिला रखी हूँ। और ये देखिए गमले की मिट्टी है तो इनमें जो है नमी बहुत ही काफ़ी है। तो मिट्टी, वर्मी कंपोस्ट, कोकोपीट सबको मिलाऊंगी। तो फ्रेंड्स, मैं किस में लगाऊंगी चलिए ये भी दिखा देते हैं। देखिए प्लास्टिक का डिब्बा है तो इनमें मीठा आया था तो ये खाली पड़ा था, तो मैंने सोचा कि इन, इसी में जो है पौधे को लगा दूं। देखिए इनमें ढेरों होल बने हैं, क्योंकि फ्रेंड्स अगर हम होल नहीं बनाते ना तो हमारा ये यूफोरबिया का पौधा ख़राब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने सबको जो है मिक्स कर लिया है और अब जो है इस डिब्बे में मिट्टी को भर रही हूँ। तो मिट्टी को भरने के बाद जो है यूफोरबिया के पौधे को अच्छी तरह से हम लगा देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यूफोरबिया के पौधे को प्लास्टिक पॉट में लगा दी और इनके पत्तियों के ऊपर जो है मिट्टी लग गई थी, तो मैंने अच्छी तरह से पानी से साफ़ कर लिया है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि मैंने इनमें पानी नहीं दिया है क्योंकि मिट्टी में काफ़ी नमी थी। तो इन्हें जो है दो चार दिन साइड एरिया में रखेंगे, फिर उसके बाद धीरे धीरे धूप दिखाएंगे। लेकिन हाँ फ्रेंड्स, बारिश के पानी से इन्हें बचाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इनकी कटिंग लगाई और देखिए एक प्लास्टिक पॉट में भी इन्हें लगा दिया। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आराम से देखिए इनकी कटिंग लग गई। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करिएगा। जो भी गलती हो कमेंट में आप लोग बताइएगा। फिर मिलते हैं, धन्यवाद।